नमस्कार, मैं योगेंद्र शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं और आपसे यह निवेदन है कि आप इस वीडियो को आखिर तक देखें और अगर अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए अब विषय पर चलते हैं। दोस्तों, आज हम इस एपिसोड में किसी भी वास्तु का आकलन करते हुए करते हैं तो हमें उस प्लॉट की दिशाओं को जानने की आवश्यकता होती है और हमें यह भली भांति पता है कि शास्त्र अनुसार हमें आठ दिशाएं बताई गई हैं और साथ ही हमें जहाँ पर दो दिशाओं का क्षेत्र आपस में मिलता है वहाँ पर और एक एक दिशा और भी उपलब्ध होती है। इस प्रकार से आठ मेन दिशाएं और आठ उनकी उप दिशाएं हमें बताई गई हैं, जिससे आप किसी भी वास्तु को बारीकी से जान सकें। लेकिन जब हम अपने प्लॉट पर इसका आकलन करते हैं तो केवल कंपास से उत्तर ज्ञात कर, उत्तर दिशा को ज्ञात करके सीधी रेखाओं डालकर और सीधे सीधे दिशाओं को समझने में कमी, उनमें कमी रह जाती है, क्योंकि कोई प्लॉट बड़ा है और कोई छोटा है। उस पर कौन सा जोन कहाँ आएगा कहाँ आएगा जानने के लिए हमें अपने शास्त्र अनुसार ब्रह्मांड को जानना आवश्यक है। जैसे हमारा ब्रह्मांड 360 डिग्री की माप लिए हुए है और इसके अंदर हमें चार दिशाएं उत्तर, पूर्व, पश्चिम, दक्षिण नब्बे नब्बे डिग्री की प्राप्त होती हैं। और जब हम इन्हें और विस्तृत करते हैं तो चार दिशाओं के चार कोण भी हमें प्राप्त होते हैं। इस प्रकार से टोटल आठ दिशाएं होती हैं और प्रत्येक दिशा का जो क्षेत्र है वह 45 अंश का होता है। और इसी प्रकार जब हम इन्हें और फैलाते हैं या संक्षिप्त करते हैं तो हमें मुख्य दिशाओं के अलावा जब दो दिशाएं आपस में जहाँ मिल रही होती हैं वहाँ पर आठ दिशाएं और प्राप्त होती हैं, जिन्हें हम उपदिशा के नाम से जानते हैं। और इस प्रकार सभी को मिलाने पर हमें टोटल 16 जोन यानी कि मुख्य दिशाओं और उप दिशाओं को मिलाकर 16 जोन या 16 दिशा क्षेत्र प्राप्त होते हैं। यहाँ पर अब प्रत्येक दिशा का जो क्षेत्र है, अगर हम 360 डिग्री के आकाश वृत्त को 16 हिस्सों में विभाजित करते हैं तो प्रत्येक का साढ़े बाईस अंश हमें प्राप्त होता है। और साथ ही आप देखेंगे कि यह साढ़े बाईस अंश का क्षेत्र भी अपने दोनों ओर अगर 20 से आधा करें तो एक तरफ सवा ग्यारह और एक तरफ सवा ग्यारह अंश का है, जिन्हें हम किसी भी वास्तु में बत्तीस पदों का अलग अलग क्षेत्र मानते हैं। इसे आप आगे समझोगे, अभी आगे चलते हैं। इस प्रकार पूरे ब्रह्मांड को जब हम अंशों के अनुसार दिशा में परिवर्तित करते हैं तो हमें 360 अंश को चार भाग में या चार दिशाओं में विभाजित करने पर नब्बे नब्बे अंश के उत्तर, पूर्व, दक्षिण, पश्चिम दिशा प्राप्त होती है। और जब इसको हम आठ भागों से विभाजित करते हैं तो हमें 45 अंश की आठ दिशाएं उत्तर, पूर्व, दक्षिण, पश्चिम और उनके कोण उत्तर, पूर्व, ईशान कोण, पूर्व, दक्षिण, आग्नेय कोण, दक्षिण, पश्चिम, नैऋत्य कोण और पश्चिम, उत्तर, वायव कोण प्राप्त होता है। इसी प्रकार जब हम 360 डिग्री के आकाश वृत्त को 16 हिस्सों में विभाजित करते हैं तो हमें साढ़े बाईस अंश की 16 दिशा क्षेत्र प्राप्त होते हैं, जिसे हम चार्ट में आगे समझेंगे।
इसी प्रकार सोलह तीन सौ साठ डिग्री के आकाश वृत्त को जब हम बत्तीस हिस्सों में विभाजित करते हैं, यानी कि सोलह जो हमारी दिशाएं या जो क्षेत्र हमें प्राप्त हुए थे, उस क्षेत्रों के सेंटर पॉइंट से एक तरफ सवा ग्यारह डिग्री और दूसरी तरफ सवा ग्यारह डिग्री, इस प्रकार टोटल बत्तीस पद प्राप्त होते हैं और प्रत्येक पद का जो क्षेत्र होता है, अधिकार क्षेत्र है, वह सवा ग्यारह अंश का होता है। अब इसे हम चार्ट पर देखेंगे। अगर आसानी से आप इस हिस्से को ध्यान देंगे तो आप लगभग सब कुछ जान जाओगे और बहुत ही आसानी से किसी भी प्लॉट के वास्तु दोष को आसानी से पकड़ लोगे। दोस्तों, यह आपके सामने जो चार्ट है, इसमें सबसे पहले एक सीधी रेखा खींचो और इस रेखा के सेंटर में एक गोल पॉइंट पॉइंट लगाओ। इस रेखा को हम एक और लेफ्ट साइड में नॉर्थ मानते लिखते हैं और इसके विपरीत साइड में दक्षिण लिखते हैं। इस प्रकार लाइन के सेंटर पॉइंट पर जब कंपास या ये बच्चों वाली डी जो स्टेशनरी भी यूज होती है से नब्बे नब्बे डिग्री अंश के ऊपर बिंदु लगाकर खड़ी रेखा को मिलाकर हमें पूरब और पश्चिम का पश्चिम का ज्ञान प्राप्त होगा। अब हमारे पास चार दिशाएं हैं और इसके आगे और भी दिशाओं को कन्वर्ट करने के लिए हम आसान तरीके से अपने कंपास को या जो बच्चों का स्टेशनरी वाला डी है उसको लगाकर डिग्री नापने के लिए कोशिश करते हैं। तो सेंटर पॉइंट से और उत्तर की लाइन से शुरू करते हुए सवा ग्यारह डिग्री, सवा ग्यारह डिग्री या सवा ग्यारह अंश के ऊपर बिंदु लगाते हुए दक्षिण दिशा तक जाएंगे और सभी बिंदु और सेंटर पॉइंट को काटते हुए क्रमवार स्केल से सभी लाइन को आपस में मिलाकर दोनों सिरों को मिलाएंगे और इस प्रकार हमारे पास गोलाई में चारों ओर बत्तीस रेखाएं बनेंगी। अब इनको अलग-अलग किस जोन का क्या क्षेत्र है इसके लिए आप अलग-अलग कलर को देखें। जो एक जोन को यहाँ रिप्रेजेंट कर रहा है और यहाँ पर जहाँ नॉर्थ लिखा हुआ है उसे हम जीरो डिग्री से जानते हैं। यहाँ से जीरो डिग्री पर नॉर्थ शुरू होता है और उसके दोनों ओर क्रम से सवा ग्यारह अंश सवा ग्यारह अंश को मिलाकर एक जोन बना है और इस प्रकार आगे सारे जोन बने हुए हैं। अब आप इस जोन को समझो दोस्तों, पहला जोन हुआ हमारा नॉर्थ यानी कि उत्तर दिशा का क्षेत्र और इसी प्रकार क्रम से यह जोन आगे चल रहे हैं। तो पहला जोन हमारा उत्तर का है, उसके बाद उत्तर और पूर्व, उत्तर और जो हमारा ईशान कोण है उसका जो मध्य भाग है, उन दोनों दिशाओं का जब मेल होता है उस भाग को हमने नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट का नाम दिया हुआ है, यानी कि यह एक उपदिशा है नॉर्थ और ईशान कोण के मध्य की। इसी प्रकार तीसरे नंबर पे हमारे को दिशा जो प्राप्त होती है वह है ईशान कोण। चौथे नंबर पे हमें ईशान और पूर्व का मध्य वह है ईस्ट नॉर्थ ईस्ट उपदिशा के नाम से जाना जाता है और उसका अधिकार क्षेत्र है। इसके बाद हमारे पास है ईस्ट, जो छठे नंबर पे है। ईस्ट हमारी पूर्व दिशा हो गई। और इसके बाद हमारा पूर्व और आग्नेय का जो मध्य है वह ईस्ट साउथ ईस्ट के नाम से आया जोन बना। और इसके बाद हमारा जोन है आग्नेय कोण, जो हम साउथ ईस्ट के नाम से जानते हैं। इसके बाद साउथ आग्नेय कोण और दक्षिण दोनों का जो मध्य है वह है साउथ साउथ ईस्ट के नाम से उपदिशा हमें प्राप्त हुई। इसके बाद हमारे पास दक्षिण दिशा है और दक्षिण के बाद दक्षिण में नैऋत्य कोण का जो मध्य है वह हमें साउथ साउथ वेस्ट के नाम से एक उपदिशा प्राप्त होती है। इसके बाद साउथ वेस्ट कॉर्नर, जो हम नैऋत्य कोण के नाम से जानते हैं, और नैऋत्य कोण और पश्चिम का जो मध्य भाग है वह हमें पश्चिम और ये पश्चिम नैऋत्य कोण का मध्य यानी कि डब वेस्ट साउथ वेस्ट के नाम से हमें एक उपदिशा प्राप्त हुई। इसके आगे हमारे पास पश्चिम दिशा है का क्षेत्र है। पश्चिम दिशा और वायव कोण का जो मध्य है वह हम वेस्ट नॉर्थ वेस्ट के नाम से यहाँ पर जान रहे हैं। ये हमें एक उपदिशा प्राप्त हुई है। इसके बाद हमारे पास नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर है, जिसे हम वायव कोण जानते हैं, और नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर और उत्तर दिशा, इन दोनों के मध्य में जो क्षेत्र हमें प्राप्त होता है वह नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट का क्षेत्र है, जिसे ये हमारी उपदिशा है। इस प्रकार हमारे पास मेन मेन दिशाएं और उप दिशाएं दिशाएं मिलाकर टोटल 16 जोन प्राप्त होते हैं। और इनके सेंटर पॉइंट जहाँ पर सही रेखा सारी सारी रेखा या क्षेत्र निकल रहे हैं वह है ब्रह्मस्थान। और ब्रह्मस्थान का विस्तार किसी भी प्लॉट के लगभग 10% या 11% हिस्से तक होता है। अब इस विषय को और आगे जानते हैं। इन 16 जोन में प्रत्येक जोन में हमें दो पद प्राप्त होते हैं, यानी 16 गुना दो टोटल 32 पद, या कहिए बाह्य 32 देवताओं के स्थान, जिनके अनुसार हम घर में सारी व्यवस्थाएं बनाते हैं। अब आप देखें इस चार्ट में हम इन सभी जोन में प्राप्त पदों को इस प्रकार व्यवस्थित कर सकते हैं। जैसे उत्तर जीरो डिग्री से शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहला पद उत्तर दिशा में, जिसको हमने एन वन का नाम दिया है, और इसी तरह से आगे चलते हुए आठ तक N one, N two, N three, N four, N five, N six, N seven, N eight. और पूर्व दिशा में जब हम चलेंगे तो वहाँ E one, E two, E three, E four, E five, E six, E seven, E eight. और दक्षिण में एस वन से लेके एस एट तक हमारी काउंटिंग जाती है। इसी प्रकार पश्चिम दिशा में डब्ल्यू वन से लेके डब्ल्यू एट तक हमारी काउंटिंग जाती है। इस प्रकार दोस्तों आप यहाँ पर देखिए, हमें चारों दिशाओं में आठ आठ पद जो हमें प्राप्त हुई या आठ देवताओं का स्थान जो हमें प्राप्त हुआ, वह आठ गुना चार अगर हम चारों दिशाओं को करते हैं तो टोटल बत्तीस पद या बत्तीस देवताओं के स्थान हमें प्राप्त होते हैं। और यहाँ पर आप देखें कि जो कोण है वह दो दिशाओं का मेल है। जैसे उत्तर से एन एट और पूरब से ई वन, ये कोण है ईशान कोण। ऐसे ही पूरब से ई ई एट और दक्षिण से एस वन, ये आग्नेय कोण है। दक्षिण से एस एट जमा पश्चिम से डब्ल्यू वन, यह नैऋत्य कोण है। पश्चिम से डब्ल्यू एट जमा उत्तर से एन वन, यह हमारा वायव कोण है। और इस तरह से ये कोणों की संज्ञा है। दोस्तों, अब जो आपने अंशों के अनुसार सभी दिशाओं के बारे में और उनके अधिकार क्षेत्र के बारे में जाना, अब इसको हम अगले एपिसोड में, ये एपिसोड काफ़ी लंबा हो जाएगा नहीं तो, इस इन जोन्स को हम अगले एपिसोड में जानेंगे कि ये जो अभी हमने कैलकुलेशन निकाली है और प्रत्येक क्षेत्र का जो स्थान हमने प्राप्त किया है, उनका हम अंशों के आधार पर जो जोन है अपनी वास्तु या अपने घर प्लॉट के ऊपर उसे कैसे लागू करेंगे उसके बारे में जानेंगे। धन्यवाद।